बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे चैप्टर नंबर एट के बारे में, जिसका नाम है आधारिक संरचना। यानी बात करेंगे आज हम इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रक्चर के बारे में। हर देश के आर्थिक कल्याण, उत्थान और विकास के लिए, उस देश की प्रति व्यक्ति आय को वृद्धि करने के लिए, उस देश की राष्ट्रीय आय को वृद्धि करने के लिए उस देश का आधारभूत विकास करना अति आवश्यक होता है। तो बच्चों, आधारभूत विकास क्या होता है, मौलिक विकास क्या होता है, प्राथमिक विकास क्या होता है, आधारिक विकास क्या होता है, इस पर आज हम चर्चा करेंगे। यानी आधारिक संरचना के बारे में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि एक देश तभी विकास की ओर अग्रसर हो सकता है, उन्नत हो सकता है, समृद्ध हो सकता है, जब उस देश का आधारिक विकास किया जा सके। तो आधारिक विकास किसे कहते हैं, आइए इस पे हम चर्चा करते हैं। देखिए, भारत एक विकासशील देश है और विकास की ओर अग्रसर है, इसलिए भारत को विकासशील देश कहा जाता है। लेकिन अगर हम बात करें तो आज भी हमारे पास परंपरागत और पुरानी और रूढ़िवादी तकनीकी है जिनके माध्यम से हम उत्पादन कर रहे हैं। उससे उत्पादन तो बढ़ रहा है, लेकिन नुकसान ये कि लागत बढ़ रही है और जितना हमें प्रोडक्शन चाहिए उतना नहीं हो पा रहा है। इसलिए भारत विकासशील देश तो है, लेकिन हमें अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए तकनीकी परिवर्तन करना भी अति आवश्यक है। तो देखिए बच्चों, भारत एक विकासशील देश है जो विकास की ओर अग्रसर हो रहा है, परंतु आज भी हमारे पास परंपरागत और पुरानी तकनीकें हैं जिनको हम प्रयोग करते आ रहे हैं, और उन तकनीकों को हमें एक नुकसान ये भी है क्योंकि उनसे हमारी कॉस्ट बढ़ती जा रही है, समय की बर्बादी हो रही है, धन अधिक लग रहा है और जो उत्पादन हमें चाहिए वो नहीं हो पा रहा है, जिनके माध्यम से उत्पादन किया जा रहा है वो उतना नहीं हो पा रहा है। साथ ही अगर हम राज्यों के हिसाब से भी देखें तो भारत जो कि राज्यों का देश है, जहाँ पे राज्यों के अंदर बहुत ही विविधता है, या उत्पादन तकनीकों में भी ये विविधताएं देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें तो भारत के अभी वर्तमान राज्य जो कि छत्तीस सैंतीस राज्य है, अगर इन राज्यों की स्थिति देखें तो महाराष्ट्र, तमिलनाडु बात करें, महाराष्ट्र की बात करें, तमिलनाडु की बात करें, साउथ के राज्य काफ़ी उत्तर भारत राज्यों से आगे है क्योंकि वहाँ प्रोडक्शन अच्छा है, जबकि उत्तरी भारत राज्यों में हम देखें तो वहाँ पे काफ़ी देश में हमें बेरोजगारी, भुखमरी, गरीबी देखने को मिलती है। इसका सबसे बड़ा कारण है आधारभूत संरचना का अभाव, क्योंकि औद्योगिक कल कारखानों का विकास नहीं हो रहा है, रोजगार के अवसर उत्पन्न नहीं हो पा रहे, प्रति व्यक्ति आय कम हो रही है, इसलिए बच्चों आधारिक संरचना जरूरी है। तो यहाँ एक सिंपल सी बात यह है कि अगर हम भारत के विभिन्न राज्यों की अगर आधारिक संरचना में तुलना करें तो हमें काफ़ी असमानता देखने को मिलती है। इसीलिए किसी भी देश का आधारिक विकास तभी संभव है जब उस देश के अंदर ये मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके। अब बच्चों जानना ये भी जरूरी है कि आधारिक संरचना किसे कहते हैं, आधारभूत संरचना किसे कहते हैं, या मौलिक संरचनाएं किसे कहते हैं, या मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति किसे कहते हैं। देखिए, देश का आर्थिक विकास तभी संभव है जब उस देश के आधारभूत संसाधनों की आपूर्ति हो सके, क्योंकि देश के अंदर आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक सभी तरह का विकास करना अति आवश्यक है। इसके लिए सरकार प्रयत्न भी करती है, लेकिन आधारिक संरचना क्या होती है यह हमें जानना चाहिए। तो बच्चों बात करते हैं, आधारिक संरचना का मतलब उन सेवाओं और सुविधाओं से है जो देश के औद्योगिक क्षेत्र को, देश के कृषि क्षेत्र को, देश के प्राथमिक क्षेत्र को, देश के सेवा क्षेत्र को, सभी क्षेत्रों को विकास करे।
साथ ही उस देश का विदेशी व्यापार, वाणिज्य, आर्थिक क्षेत्रों का विकास करे, उनमें सहायक हो, उसे हम आधारिक संरचना कहते हैं। देखिए, अर्थव्यवस्था को तीन स्तरों में विभाजित किया है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र में बच्चों किसकी बात करते हैं हम? कृषि और कृषि से जुड़े कार्यों की बात करते हैं। द्वितीयक क्षेत्र को हम विनिर्माण क्षेत्र कहते हैं, जिसमें औद्योगिक ढांचा आता है। और तृतीयक क्षेत्र में अगर हम बात करें तो इसे सेवा क्षेत्र कहा जाता है। और इन्हीं क्षेत्रों के विकास पर ही राष्ट्र का विकास टिका हुआ है। इसलिए इन क्षेत्रों का विकास करने के लिए जो भी मूलभूत आवश्यकता है, संसाधन है, उनकी पूर्ति करना ही आधारिक संरचना कहलाता है। बच्चों समझ में आ गया? चलिए बात करें आधारिक संरचना में क्या क्या आता है। तो देखिए, आधारिक संरचना में जैसे सड़कों का विकास होना जरूरी है, रेल का विकास होना जरूरी है, बंदरगाहें पर्याप्त होनी चाहिए, हवाई अड्डे निर्मित होने चाहिए, बड़े बड़े बांध होने चाहिए ताकि उससे जल बिजली की आपूर्ति हो सके, बिजली की व्यवस्था होनी चाहिए, तेल गैस इनकी सप्लाई अच्छी से होनी चाहिए, पाइपलाइन की व्यवस्था होनी चाहिए, दूर संचार सुविधाओं का विस्तार होना चाहिए, स्कूल कॉलेज जो भी ये सारी चीज़ों की आवश्यकता होनी चाहिए, क्योंकि इनसे क्या होता है उस देश की आवश्यकताओं की पूर्ति हो सकती है, क्योंकि उत्पादन में वृद्धि होगी, ह्यूमन रिसोर्सेज की वृद्धि होगी, मानव के ज्ञान की वृद्धि होगी, तकनीकी ज्ञान में भी वृद्धि होगी, और इन सभी चीज़ों के समायोजन से देश का आर्थिक विकास बढ़ेगा। आज अमेरिका को हम देखते हैं, जापान को देखते हैं, इटली को देखते हैं, ब्रिटेन को देखते हैं, ये विकसित राष्ट्र है क्योंकि वहां पर आधारिक विकास जो है वो काफी अच्छा संपन्न है, इसलिए वहां पर मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करना आसान होता है और वहां की कंपनियां जल्दी से बिल्डअप हो जाती है और अच्छा उत्पादन कर लेती है। लेकिन हमारे देश में इन समस्याओं की वजह से आज भी हमारे देश में परंपरागत तकनीकों की वजह से, रूढ़िवादी विधियों की वजह से आज जो विकास चाहिए वो नहीं हो पा रहा है। हालांकि भारत विकास की ओर अग्रसर है और प्रयास कर रहा है और हमने धीरे धीरे परिवर्तन किए हैं, लेकिन फिर भी भारत के विभिन्न राज्यों से अगर हम तुलना करें तो कुछ राज्य आगे है, कुछ राज्य पीछे। और इसका एग्जाम्पल मैंने आपको दिया कि आज भी भारत के उत्तरी राज्यों में हमें गरीबी, भुखमरी देखने को ज्यादा मिलती है, जबकि दक्षिणी राज्य काफी समृद्ध है, शैक्षिक है, क्योंकि वहां पे शिक्षा का स्तर भी अच्छा है, वहां पे प्राकृतिक संसाधन का विधोन भी अच्छा है और वहां पे जो पर्याप्त और आधारभूत जो संसाधन चाहिए उनकी आपूर्ति भी अच्छी है। इसलिए सभी सुविधाओं की जैसे जैसे वृद्धि होगी वैसे वैसे उस राज्य की, उस राष्ट्र की प्रति व्यक्ति आय, राज्य आय में अभिवृद्धि होगी और ऑटोमेटिकली उस देश का आर्थिक विकास प्रबल हो जाएगा, समृद्ध हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया? चलिए बच्चों, अब आगे बात करें आधारिक संरचना की प्रासंगिकता के बारे में। तो देखिए, किसी भी अर्थव्यवस्था की कार्यकुशलता एवं उसका विकास उसकी आधारिक संरचना पर निर्भर करता है, क्योंकि आधारिक संरचना जरूरी है, क्योंकि ये चैप्टर ही क्या है आधारिक संरचना के बारे में, क्योंकि जब तक उस देश के जो भी संसाधन है, उत्पादन के स्रोत है, उन सबका विकास नहीं होगा तो उस देश का आर्थिक विकास संभव ही नहीं है। देश में आर्थिक और सामाजिक विकास हेतु बुनियादी संरचनाओं का भी होना आवश्यक है, इसलिए आधारिक संरचना को हम बुनियादी संरचना भी कह सकते हैं, आधारभूत संरचना भी कह सकते हैं, मूलभूत संरचनाएं या मूलभूत आवश्यकताएं भी कह सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जैसे अगर हमें तकनीकी ज्ञान में अभिवृद्धि करनी है, शैक्षणिक ज्ञान में अभिवृद्धि करनी है तो शिक्षा का स्तर ऊंचा उठाना होगा, बैंकिंग सेवाओं की वृद्धि करनी है तो हमें वित्तीय संस्थाओं की को लाइसेंस देना होगा, उनकी स्थापना करनी पड़ेगी। अगर हमें बांध, सड़क, पुल इनका वृद्धि करनी है, यातायात को बढ़ावा देना है तो इसके लिए हमें विकास करना होगा। और जैसे जैसे इन सभी चीजों का विकास हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली उस देश का विकास वृद्धि होगी, उस देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी, उस देश के प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होगी और साथ ही उस देश के निवास करने वाले व्यक्तियों के जीवन स्तर में अभिवृद्धि होगी।
आधारिक संरचना देश में उत्पादन के तत्वों में उत्पादकता में वृद्धि करती है, लोगों के जीवन गुणवत्ता में सुधार लाती है और देश के लोगों की स्वास्थ्य और स्वास्थ्य सुविधाओं की व्यवस्था को सुदृढ़ करती है। तो ऑटोमेटिकली सिंपल सी बात है, जब ऑटोमेटिकली आधारभूत सुविधाओं से संपन्न होगी तो उस देश में रोजगार बढ़ेगा, रोजगार बढ़ेगा तो भुखमरी खत्म होगी, बेरोजगारी खत्म होगी, मानव जीवन में अभिवृद्धि होगी, शैक्षणिक स्तर में वृद्धि होगी, ज्ञान में वृद्धि होगी, नव तकनीकों का परिवर्तन होगा। आज जैसा कि विकसित देश हमसे क्यों आगे है? क्योंकि वहां पर आधारभूत बुनियादी सुविधाएं, सुख सुविधाएं से वो संपन्न है, इसलिए वहां पे जो भी वो नया व्यापार करते हैं, उद्योग स्थापित करते हैं, वो काफी अच्छे से तरक्की कर जाते हैं। लेकिन आज भी भारत के अंदर बात करें तो कई तरह की समस्या है। अगर हम बात करें तो जैसे वित्त का अभाव है, तकनीक का अभाव है, ज्ञान का अभाव है, साहस का अभाव है, और इन कमियों की वजह से भारत आगे नहीं बढ़ पा रहा है। जबकि अगर हम बात करें तो भारत दुनिया में जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा राज्य है, और अगर हम बात करें तो भारत में एक अच्छा मैन ह्यूमन पावर है, मानव शक्ति है, श्रम शक्ति है। इस कारण अगर हम देखें, साथ ही भारत जो है वो प्राकृतिक संपदाओं से संपन्न देश है, क्योंकि यहाँ हर तरह की हर तरह की प्राकृतिक जो परिसंपत्तियाँ चाहिए वो हमारे यहाँ अवेलेबल है। उसके बावजूद भी कमी क्या है? परंपरागत तकनीकें। इसलिए उन सभी चीज़ों का समाधान करते हुए आधारिक संरचना को तैयार करना सरकार की जिम्मेदारी होती है और सरकार इसके लिए प्रयत्न कर रही है। और इसका परिणाम भी हमने देखा कि धीरे धीरे कई राज्य आगे बढ़ रहे हैं। तभी तो आज महाराष्ट्र को, मुंबई को भारत की इकोनॉमिक कैपिटल कहा जाता है, क्योंकि सबसे पहले आर्थिक विकास अगर हम देखें तो बॉम्बे में सबसे ज़्यादा देखने को मिला। उसके बाद हम कर्नाटक, उधर बात करें तमिलनाडु, गुजरात, यहाँ भी कई तरह का हमें विस्तार देखने को मिला। फिर भी अगर हम बात करें तो उत्तरी भारत के राज्यों में अभी भी विस्तार ये कम है, इसलिए आधारिक संरचना को करना अति आवश्यक है। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। सामाजिक आधारिक संरचना में शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास सुविधाओं का भी विकास करना आवश्यक है, क्योंकि समाज के लिए क्या चाहिए, समाज के समाज के लोगों का जीवन स्तर तभी ऊंचा होगा तब उनका शैक्षणिक ज्ञान में अभिवृद्धि हो, उनके लिए रहन सहन की व्यवस्था हो, संस्कृति की सुरक्षा हो, सामाजिक व्यवस्थाओं का संपन्न हो, तब सामाजिक आधारित संरचना संपन्न मानी जाएगी। किसी भी देश की सामाजिक आधारिक संरचना का विस्तार उस देश की जनसंख्या की अधिक कार्य कुशलता और उत्पादक बनाने से किया जाता है। देखिए क्या होता है कि जनसंख्या अभिवृद्धि से बेरोजगारी बढ़ती है, अनपढ़ता अशिक्षा बढ़ती है, और अगर इस पर लगाम लगाया जाए, जनसंख्या पर नियंत्रण किया जाए, लोगों के ज्ञान में अभिवृद्धि की जाए, तो परिणाम तो इससे कई तरह के अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। जैसे जनसंख्या भी रुकेगी, उनके शैक्षणिक गुण, शैक्षणिक शैक्षणिक ज्ञान में अभिवृद्धि होगी, उनका तकनीकी ज्ञान बढ़ेगा, मानव विकास होगा और उनके जीवन स्तर में वृद्धि होगी, रोजगार के नए अवसर उत्पन्न होंगे। तो कई तरह के फायदे भी है। अगर हम बात करें तो भारत में बेरोजगारी के कारणों में एक कारण जनसंख्या वृद्धि भी आती है। इसलिए मानव व्यक्ति में अगर जनसंख्या में नियंत्रण किया जाए, बेरोजगारी के अवसरों को समाप्त करके रोजगार के अवसर उत्पन्न किया जाए और उनके तकनीकी ज्ञान में अभिवृद्धि की जाए, शैक्षणिक स्तर में वृद्धि की जाए, तो ऑटोमेटिकली उनके जीवन स्तर में अभिवृद्धि होगी और परिणामतः सामाजिक आधारित संरचना संरचना प्राप्त हो जाएगी।
आधारिक संरचना की स्थिति के बारे में बात करते हैं। देखिए, पारंपरिक रूप से देश की आधारिक संरचना विकसित करने की जिम्मेदारी सरकार की होती है, क्योंकि सरकार जैसे प्राचीन काल में बात करें तो पहले राजतंत्र चलता था, राजाओं का शासन चलता था, राजाओं का काल चलता था। अब लोकतंत्र चलता है, डेमोक्रेसी चलती है, गणतंत्र चलता है और डेमोक्रेसी में यह काम लोकतांत्रिक सरकार का होता है, राज्य की सत्ता के द्वारा होता है। इसलिए हर पाँच साल में जनता के द्वारा सरकार का गठन किया जाता है और जनता सरकार से अपेक्षा करती है कि सरकार उनके लिए, उनके हितों के लिए कार्य करेगी, विकास करेगी, उनके लिए जो जो नए नए आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करेगी। इसलिए सरकार स्वास्थ्य संबंधी, शैक्षणिक संबंधी, शिक्षा संबंधी, संचार संबंधी, यातायात संबंधी जितनी भी मानव संबंधी जो आवश्यकता है उनकी पूर्ति भी करती है, उनके लिए प्रयास भी करती है और नित नई योजनाएं लेकर आती है। ऐसा आपने देखा भी होगा बच्चों। तो ये काम सरकार की है, लेकिन अब सरकार इसे पीपीपी मोड पे काम कर रही है, निजी क्षेत्रों की वृद्धि कर रही है ताकि भ्रष्टाचार, लाल फीताशाही या जो रूढ़िवादिता है या जो रुग्ण इकाई है उनको दूर करते हुए विनिवेश की नीति को अपनाते हुए और निजी क्षेत्र को भी आगे बढ़ाते हुए काम कर रही है ताकि विकास के अवसर, नए अवसर उत्पन्न हो सके, रोजगार के नए अवसर उत्पन्न हो सके और भारत विकास की ओर वृद्धि करे। और ऐसा हुआ भी है, आपने देखा होगा आज बिजली बिजली क्षेत्र में, रोडवेज क्षेत्र में, रेल क्षेत्र में सरकार ऐसे प्रयास कर भी रही है। साथ ही आपने देखा होगा जब देश की छठी औद्योगिक नीति आई थी तो उसमें उदारीकरण को अपनाया गया, निजीकरण को अपनाया गया, वैश्वीकरण को अपनाया गया। ये उसी के परिणाम है जिससे देश में आधारिक संरचना मजबूत हुई है। तो यह बच्चों मैं ये बताना चाहता हूं कि प्रारंभिक रूप से देश की आधारिक संरचना को विकसित करने की जिम्मेदारी सरकार की है, लेकिन अब निजी क्षेत्र और सरकार दोनों मिलकर ये काम कर रही है ताकि आधारिक संरचना को और मजबूत किया जाए, मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति की जाए और हम नई तकनीकों की तरफ अग्रसर हो सके। परंतु भारत में आधारिक संरचना का स्तर अभी भी पिछड़ा हुआ है। अगर हम बात करें तो जितने अन्य देशों की तुलना में अगर हम करें तो आज भी हमारे पास बुनियादी आवश्यकताओं की कमी है। देश में ग्रामीण क्षेत्रों में अगर हम बात करें तो आज ईंधन, जल, बिजली इनकी बहुत ही समस्या है। आज भी गाँव के देश में कई ऐसे गाँव हैं जहाँ पे बिजली नहीं पहुंची है। आज भी देश के कई गाँव हैं जो शहरों से अभी तक कटे हुए हैं, वहाँ पे सड़क नहीं है, बारहमासी सड़कें नहीं है, वही उनका जो माल है, संसाधन है, वो शहरों तक नहीं पहुंच पा रहा है। साथ ही हमने देखा कि ग्रामीण क्षेत्रों की जनसंख्या का शहरों की तरफ पलायन बढ़ रहा है। कई ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से भी अगर हम देखें तो अभी हम जितना विकास चाहते थे उतना नहीं हो पाया, लेकिन फिर भी भारत सरकार के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं और सरकार इनके लिए नई नई योजनाएं ला रही है ताकि ग्रामीण स्तर का विकास किया जा सके। देखिए बच्चों, सबसे बड़ी समस्या अगर हम देखें तो ग्रामीण जनसंख्या, जैसे कि भारत गाँव का देश है, भारत में अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा गाँव है। 2011 की जनगणना अनुसार बात करें तो भारत में लगभग छः लाख चालीस हज़ार गाँव थे। इसलिए गांधी जी की भी ये विचारधारा थी, राम राज्य अवधारणा, ग्राम राज्य अवधारणा, और इसके तहत ग्रामीण विकास करना जरूरी है क्योंकि भारत गाँव में बसता है, भारत गाँव का विकास है। क्योंकि गांधी जी ने अपनी पुस्तक में लिखा था my picture of free India में, उन्होंने ग्रामीण क्षेत्र के विकास पर जोर दिया था। इसलिए सरकार के द्वारा पंचायती राज व्यवस्थाएं भी लाई गई। साथ ही अगर हम देखें तो ग्रामीण जनसंख्या का जनसंख्या के लोगों की जो आजीविका का मुख्य स्रोत है वो कृषि और कृषि से जुड़े कार्य है। अब कृषि जैसे कार्य में अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा हमें छुपी हुई बेरोजगारी देखने को मिलती है, इसलिए ये बेरोजगारी स्तर भी बढ़ रहा है। लेकिन धीरे धीरे सरकार उनके लिए अवसर उत्पन्न कर रही है। जैसे आपने देखा काम के बदले अनाज योजना आई, नरेगा योजना आई, मनरेगा योजना आई, और भी सरकार ने ग्रामीण क्षेत्र के बेरोजगारों को दूर करने के लिए नित्य नई योजनाएं लाई। साथ ही उनके शैक्षणिक जीवन स्तर को बढ़ाने के लिए व्यवस्था करी, जैसे प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम चलाया ताकि शैक्षणिक स्तर में वृद्धि की जा सके।
वही भारत में अगर आधारित बुनियादी ढांचे की बात करें तो अन्य देशों की तुलना में आज भी हम काफी पिछड़े हैं। हमारे देश में आधारित संरचना पर किया गया निवेश भी काफी कम है, क्योंकि सरकार अभी तक उतना निवेश नहीं कर पा रही है, तो जितना हमें और इस पर प्रयास करने होंगे बढ़ाना होगा। और इसके लिए सरकार निजी भागीदारी को भी बढ़ा रही है ताकि हर क्षेत्र में विकास किया जा सके। देश को तीव्र आर्थिक और सामाजिक विकास हेतु आधारित संरचना में निवेश बढ़ाना होगा और आधारित संरचना का विकास तभी संभव है जब उस देश का आर्थिक विकास किया जा सके। यानी आर्थिक विकास और आधारिक विकास एक दूसरे के साथ साथ संभव है। तो आधारिक विकास के साथ साथ आर्थिक विकास वृद्धि होगी और ऑटोमेटिकली उस देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी, उस देश की प्रतिव्यक्ति आय में वृद्धि होगी, उस देश के लोगों के रहने के जीवन स्तर में भी वृद्धि होगी और परिणामतः परिणामतः देश का सामाजिक आर्थिक उत्थान संभव होगा। अब बात करते हैं ऊर्जा। देखिए ऊर्जा ये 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 वो परंपरा, ये वो संसाधन है जो देश के आधारिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। तो बच्चों सबसे पहले बात करते हैं ऊर्जा एनर्जी के बारे में। तो किसी भी देश के विकास की प्रक्रिया में ऊर्जा का एक महत्वपूर्ण स्थान है, महत्वपूर्ण योगदान है। और अगर हम बात करें तो ऊर्जा के दो स्रोत होते हैं, परंपरागत और गैर परंपरागत। जो जो परंपरागत पुरानी तकनीकों से हम प्राप्त कर रहे थे वो परंपरागत में, गैर परंपरागत के अंदर जो नए नए तरीकों से नवकरणीय स्रोत है वो गैर परंपरागत है। चलिए बात करते हैं ऊर्जा के स्रोतों पर। तो देखिए परंपरागत ऊर्जा के जो स्रोत है वो व्यावसायिक और गैर व्यावसायिक स्रोतों से जुड़े हुए हैं। सबसे पहले बात करते हैं व्यावसायिक स्रोत किसे कहते हैं। तो ऊर्जा के व्यावसायिक स्रोतों के अंतर्गत उन स्रोतों को शामिल किया जाता है बच्चों जिनका उपयोग व्यावसायिक स्तर पर किया जाता है, व्यावसायिक क्रियाओं पर किया जाता है, जैसे कोयला, पेट्रोल, बिजली, इनको शामिल किया जाता है क्योंकि इन्हें खरीदा भी जा सकता है, बेचा भी जा सकता है और इनका प्रयोग व्यावसायिक इकाइयों पर किया जाता है। लेकिन इनके उपयोग करने के बाद ये समाप्त हो जाते हैं, ये नव नवकरणीय नहीं होते हैं, इन्हें पुनः नवीनीकरण नहीं किया जा सकता है, इसलिए ये समाप्त हो जाते हैं। वही अगर हम बात करें गैर व्यावसायिक स्रोत की, तो ऊर्जा के गैर व्यावसायिक स्रोत वो होते हैं जो सामाजिक, जो सामान्यतः घरेलू स्तर पर इनका प्रयोग किया जाता है। जैसे बात करें लकड़ी, जलाऊ लकड़ी, कृषि कृषि का कूड़ा कचरा, गोबर गैस आदि इनका प्रयोग हम करते हैं। ये ये जो गैर व्यावसायिक स्रोत होते हैं जिनका घरेलू या दैनिक जीवन में प्रयोग किया जाता है। ऊर्जा के गैर व्यावसायिक स्रोतों का पुनर्नवीनीकरण किया जा सकता है। वही बात करें गैर परंपरागत स्रोतों की, तो ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों के अलावा अन्य स्रोत भी है जिनके द्वारा हम ऊर्जा सर्जित कर रहे हैं। इसे नवकरणीय स्रोत भी बोलते हैं, जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वार ऊर्जा। ये वो ऊर्जा होती है जो समाप्त नहीं होती है, जिन्हें हम रेगुलर प्राप्त कर सकते हैं और सरकार इसके लिए प्रयास भी कर रही है। आपने देखा सोलर प्लांट बढ़ाए गए, आपने देखा पवन चक्की द्वारा बिजली उत्पन्न की जा रही है, जल ऊर्जा प्राप्त की जा रही है, समुद्री ज्वार भाटे के द्वारा बिजली उत्पन्न की जा रही है। तो इस तरह से गैर परंपरागत स्रोतों से ऊर्जा प्राप्त करने के लिए सरकार काफी प्रयास कर रही है ताकि संसाधनों को पर्याप्त मात्रा में बिजली मिल सके, देश का आधारभूत विकास संभव हो सके, ये सरकार द्वारा किया जा रहा है। अब बात करते हैं भारत में व्यावसायिक ऊर्जा की उपयोग पद्धति के बारे में। तो भारत में वर्तमान में ऊर्जा का कुल उपभोग चौहत्तर प्रतिशत व्यावसायिक ऊर्जा के द्वारा किया जा रहा है, जिसमें पेट्रोल, डीजल आज भी आपने देखा होगा भारत में रेलगाड़ियाँ ज़्यादातर डीजल से चलती है, लेकिन अब धीरे धीरे उनका विद्युतीकरण किया जा रहा है ताकि ताकि डीजल पेट्रोलियम पदार्थों की बचत की जा सके, साथ ही उनसे उत्पन्न होने वाले कार्बन डाइऑक्साइड को रोका जा सके, पर्यावरण को पर्यावरण को प्रदूषण होने से रोका जा सके, वायु प्रदूषण को रोका जा सके। सरकार इसके लिए प्रयास भी कर रही है और इसके लिए सरकार बजट में प्रावधान भी रखती है। वही बात करें 26 प्रतिशत ऊर्जा जो है वो गैर व्यावसायिक ऊर्जा द्वारा भी पूरा किया जा रहा है। इसके लिए अगर हम बात करें जैसे गोबर गैस द्वारा ऊर्जा उत्पन्न की जा रही है, सोलर ऊर्जा द्वारा भी ऊर्जा उत्पन्न की जा रही है। भारत में व्यावसायिक ऊर्जा के अंतर्गत हम बात करें तो चौवन प्रतिशत जो अंश है वो कोयला के द्वारा तैयार किया जा रहा है, वही बत्तीस प्रतिशत जो हिस्सा है वो तेल के द्वारा प्राप्त किया जा रहा है, दस प्रतिशत हिस्सा प्राकृतिक गैसों के द्वारा प्राप्त किया जा रहा है और दो प्रतिशत हिस्सा अभी जल ऊर्जा द्वारा प्राप्त किया जा रहा है। यानी हम धीरे धीरे अब नवकरणीय ऊर्जा स्रोतों की प्रयास कर रहे हैं, गैर परंपरागत स्रोतों से ऊर्जा ज्यादा प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन हालांकि अभी भी हम परंपरागत स्रोतों से ही ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं। भारत में विभिन्न स्रोतों द्वारा ऊर्जा का उत्पादन किया जा रहा है। जैसे अगर हम बात करें तो 2016 में कुल ऊर्जा उत्पादन का सड़सठ प्रतिशत भाग हमने तापीय ऊर्जा स्रोत से प्राप्त किया। यह सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हमने थर्मल एनर्जी द्वारा उत्पन्न किया। भारत में बिजली उत्पादन के अन्य स्रोत जल और वायु और परमाणु भी है। 2016 में अगर हम बात करें तो जल स्रोत का हिस्सा करीब जल स्रोत का हिस्सा जो था तेरह पॉइंट सात प्रतिशत था, नवकरणीय ऊर्जा स्रोत का सत्रह पॉइंट तैंतीस प्रतिशत था, परमाणु ऊर्जा का स्रोत अगर हम बात करें तो ये दो पॉइंट दस प्रतिशत था। ठीक है बच्चों, ये भी ध्यान रखना। तो यह जल का जो हिस्सा था वो तेरह पॉइंट सात प्रतिशत था। देश की ऊर्जा नीति में जल और वायु स्रोतों को काफी प्रोत्साहन भी दिया गया और सरकार इसके लिए बजट में प्रावधान भी रखती है, क्योंकि इन स्रोतों से कार्बन का उत्सर्जन भी नहीं होता है, पर्यावरण प्रदूषित भी नहीं होता है, वायु प्रदूषण रोका जा सकता है और इससे ऊर्जा के नए स्रोत भी बिल्डअप किए जा रहे हैं। इसके अलावा परमाणु ऊर्जा से ही पर्यावरण संबंधी फायदा भी हो रहा है तथा अतः भारत में अनेक स्रोतों से ऊर्जा उत्पादन के सरकार द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं और सरकार इसके लिए नित नई नीतियां लेके आ रही है। अब बात करें भारत में ऊर्जा संकट को कैसे रोका जाए, इसके लिए कुछ सुझाव भी है। जैसे सरकार को गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत का उपयोग को प्रोत्साहित करना चाहिए, इसके लिए नीतियां बनानी चाहिए, योजनाएं बनानी चाहिए, इसके लिए बजट रखना चाहिए, व्यवस्थाएं बनानी चाहिए। विद्युत क्षेत्र में निजी निवेश को प्रोत्साहित करना चाहिए ताकि ज़्यादा मात्रा में उत्पादन किया जाए, लागत कम प्राप्त हो और जो कमी है उनको पूरा की जाए, क्योंकि सरकार के पास अभी भी वित्त का अभाव है, निवेश की कमी है, ताकि निजी निवेश को बढ़ाकर निवेश की पूर्ति की जा सके। साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में जो बिजली की चोरी हो रही है उनके लिए रोका जाए, कठोर मापदंड बनाया जाए, बिजली चोरी को रोका जाए ताकि बिजली की लागत कम आए और सभी क्षेत्रों तक पर्याप्त मात्रा में बिजली पहुंच सके। अब बात करते हैं स्वास्थ्य। तो ऊर्जा के लिए हमने जाना कि ऊर्जा कितना महत्वपूर्ण है। अब स्वास्थ्य है, क्योंकि जब तक देश के लोग ही स्वस्थ नहीं रहेंगे तो उनकी कार्य क्षमता में कैसे वृद्धि होगी, कार्य कुशलता में वृद्धि कैसे होगी और वो कैसे देश के मानव विकास में, देश के औद्योगिक विकास में अपना योगदान कैसे दे पाएंगे। तो आधारिक संरचना में दूसरा महत्वपूर्ण जो उपाय तथ्य है बच्चों वो है स्वास्थ्य। किसी भी राष्ट्र के सामाजिक विकास में स्वास्थ्य सुविधाओं को भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
लोगों के स्वास्थ्य का निर्धारण का मतलब वहाँ पे शिशु मृत्यु दर कम होनी चाहिए, मातृत्व मृत्यु दर कम होनी चाहिए, जीवन प्रत्याशा अधिक से अधिक होनी चाहिए, पोषण संबंधी सुविधाएं होनी चाहिए ताकि कुपोषण के बच्चे पैदा नहीं हो, साथ ही विभिन्न संक्रामक और असंक्रामक रोगों पर उपाय होना चाहिए, उनको रोका जा सके। तो ये कुछ महत्वपूर्ण है जो स्वास्थ्य को अभिवृद्धि लाते हैं। तो देखिए आपने देखा होगा प्रारंभ में भारत में शिशु मृत्यु दर की रेट ज़्यादा थी क्योंकि बच्चों को पर्याप्त रूप से इलाज नहीं मिल पाता था, बच्चे होते ही मर जाते थे, भ्रूण हत्या हो जाती, पेट में मर जाते थे। साथ ही मातृत्व मृत्यु दर का भी हमें सबसे ज़्यादा असर पड़ता था क्योंकि कई बार दाई माँ के द्वारा ये होता था। तो इस तरह से अब सरकार द्वारा जननी सुरक्षा योजनाएं चलाई गई, अभियान चलाया गया, टीकाकरण चलाया गया ताकि माता और पुत्र दोनों की माता और शिशु की देखभाल की जा सके और सरकार द्वारा इसके लिए प्रयास भी किए जा रहे हैं। साथ ही पोषण संबंधी कार्यक्रम भी बढ़ाए जा रहे हैं ताकि उनको पर्याप्त रूप से पोषण मिल सके। साथ ही जीवन प्रत्याशा को बढ़ाने के लिए भी सरकार द्वारा प्रयास किए गए। भारत में स्वास्थ्य सुविधाओं का विकास और विचार की जिम्मेदारी सरकार की होती है और सरकार, केंद्र सरकार और राज्य सरकारें मिलकर इस पर प्रयास भी कर रही है ताकि देश का सामाजिक विकास किया जा सके। स्वास्थ्य आधारित संरचना में अगर हम बात करें तो अस्पताल, डॉक्टर, नर्स, अन्य चिकित्सीय उपकरण, इन सबका महत्वपूर्ण योगदान है और इसके लिए अगर हम बात करें तो निजी अस्पतालों का एक अहम योगदान माना जाएगा। स्वास्थ्य संबंध में केवल बीमारियों से ही न होने, स्वास्थ्य का संबंध केवल बीमारियों से नहीं है बल्कि लोगों के कार्य क्षमता में प्राप्त करने की योग्यता से, उनकी अभिवृद्धि से, क्योंकि किसी भी देश के आर्थिक विकास में स्वास्थ्य सुविधाओं का महत्वपूर्ण योगदान रहता है। यानी यहाँ बीमारियों से नहीं कि बीमारियों का इलाज हो गया, इनफैक्ट वहाँ के लोगों की कार्य क्षमता में अभिवृद्धि करना भी अति आवश्यक है। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। तो स्वास्थ्य भी एक महत्वपूर्ण कारक है। जब तक स्वास्थ्य संबंधी सुरक्षा नहीं होगी, विकास नहीं होगा तो हम आगे नहीं बढ़ सकते। अगर हम बात करें तो दुनिया के अगर एक सौ पचानवे देशों में बात करें तो इटली की स्वास्थ्य सुविधाएं काफ़ी अच्छी है, इसलिए वहाँ पर अगर हम बात करें तो वहाँ का व्यक्ति ज़्यादा स्वस्थ है। भारत में भी इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं और स्वास्थ्य सुरक्षा को बढ़ाया जा रहा है ताकि मातृत्व मृत्यु दर को रोका जाए, शिशु मृत्यु दर को रोका जा सके, लिंगानुपात को बढ़ाया जा सके, भ्रूण हत्या को रोका जा सके और स्वास्थ्य संबंधी सुरक्षा का प्रयास किया जा सके। भारत में स्वास्थ्य सेवाओं की स्थिति की अगर हम बात करें तो स्वास्थ्य आधारित संरक्षण की स्थिति बढ़ाना जरूरी है। निजी क्षेत्र को, क्षेत्र में स्वास्थ्य सुविधाओं का योगदान बढ़ाना चाहिए, उनकी भागीदारी बढ़ानी चाहिए। भारतीय चिकित्सा पद्धति का विकास करना चाहिए, जैसा कि भारत जैसे शल्य चिकित्सा पद्धति, भारत जो कि विश्व गुरु रहा है, यहाँ पे प्राचीन काल से आयुर्वेदिक पद्धति को अपनाया जा रहा है, तो उन पद्धतियों का विकास किया जा सके ताकि पर्याप्त रूप से सभी लोगों तक चिकित्सा सुविधाएं पहुँच सके और कम लागत पर उन तक इलाज संभव किया जा सके। और इसके लिए आपने देखा भी होगा सरकार द्वारा मुफ्त दवा योजनाएं चलाई गई, जाँच योजना चलाई गई और अब धीरे धीरे रोजगार के चिकित्सक उपायों का प्रयास किया गया। स्वास्थ्य आधारित संरचनाओं का भी विकास करना चाहिए। शहरी और ग्रामीण निधन जो विभाजन है इसको भी रोकना चाहिए ताकि इससे भी विकास संभव किया जा सके। और महिला स्वास्थ्य का विकास करना चाहिए, क्योंकि जब तक घर पे माता स्वस्थ नहीं है, गृहिणी स्वस्थ नहीं है तो घर का विकास संभव नहीं है, क्योंकि माँ का विकास होना जरूरी है, स्वस्थ रहना जरूरी है ताकि उनके बच्चों का भरण पोषण अच्छा से हो सके और उस देश का, उस परिवार का स्वास्थ्य संबंधी विकास संभव किया जा सके। स्वास्थ्य आधारित संरचना की स्थिति में अगर हम बात करें तो भारत में केंद्रीय स्वास्थ्य संबंधी नीतियों और योजनाएं बनाती है और लागू भी करती है। ये काम केंद्र सरकार का होता है। पिछले कुछ वर्षों में सरकार द्वारा किए गए प्रयासों के फलस्वरूप हमने देखा कि स्वास्थ्य सुविधाओं में काफी विकास भी हुआ और विस्तार भी हुआ है।
इसमें निजी क्षेत्र की भागीदारी सर्वाधिक रहेगी। अगर हम बात करें तो देश के स्वास्थ्य सेवा में निजी क्षेत्र का सबसे ज़्यादा योगदान रहा। देश में लगभग बात करें तो 70 प्रतिशत से अधिक दवाखाने निजी क्षेत्र के हैं। और अगर हम बात करें तो देश में उपलब्ध उपलब्ध अगर हम बात करें, विस्तार में बात करें तो करीब 2.5 प्रतिशत जो हिस्सा है वो निजी अस्पतालों का है। बेड भी देखें तो सबसे ज़्यादा निजी अस्पतालों का है। तो इस तरह से निजी अस्पतालों की अभिवृद्धि का भी ये फायदा देखने को मिलता है। तो देश का आर्थ, देश का आधारिक विकास उस देश की जनसंख्या से, ताकि उस देश की जनसंख्या स्वस्थ रहे, सक्षम बने, कार्यकुशलता में वृद्धि हो और इसका परिणाम तो उनका शैक्षणिक मानविक विकास होगा और परिणाम तो उस देश का आधारभूत विकास होगा। तो बच्चों, इस चैप्टर में हमने जाना कि एक देश विकास की ओर अग्रसर तभी हो सकता है, विकसित राष्ट्र तभी बन सकता है जब उस देश का आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक विकास संभव हो और इसके लिए बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा करना आवश्यक है। बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा करने की जिम्मेदारी भारत सरकार की होती है और इसमें भारत सरकार और केंद्र सरकार, राज्य सरकारें मिलकर इसमें प्रयास करती है और इसके लिए हम लोकतांत्रिक सरकार का गठन भी करते हैं और सरकार इन नीतियों को इनको पूरा करने के लिए समय समय पर नीतियां और प्रयास करती है। तो बच्चों, इस चैप्टर के द्वारा हमने जाना कि आधारिक संरचना क्या होती है। धन्यवाद, जुड़े रहिए mission gyan के साथ।